नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ऐसी दो ब्रांड्स के बारे में जो इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर पॉपुलर है और उसके बारे में पता होना चाहिए हम सभी को। एक्चुअली वो ब्रांड कैसी है, कहां पर है, किस तरह से काम करती है, ईच एंड एवरीथिंग बताने की कोशिश करूंगा। और मेरे पीछे आप यहां पर देख ही पा रहे हैं कि आज मैं जिन ब्रांड्स के बारे में बात करने वाला हूं वो है dahua और hikvision. दोनों मोस्ट पॉपुलर ब्रांड्स हैं, दोनों वेरी कॉम्पिटिटिव ब्रांड हैं। आइए उसके बारे में जानते हैं कि ये दोनों ब्रांड्स एक्चुअली करती क्या हैं। सो, दोस्तों दोनों जो ब्रांड्स हैं वो एक्चुअली बनाती है वीडियो सर्विलेंस के इक्विपमेंट। तो दोस्तों यहाँ पर है हमारे पास में एक सबसे बड़ी ब्रांड hikvision, जो बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है। इसके ऊपर मैंने काफी सारे वीडियोस बनाए। Same as it is Dahua, ये भी बहुत ही बड़ी ब्रांड है और इसके ऊपर भी काफी सारे वीडियोस मेरे आते रहते हैं। ये जो ब्रांड है वो भी सर्विलेंस मार्केट के अंदर काम करती है। काफी सारे इस तरह से दिखने वाले आपको कैमरास मिल जाएंगे, इस तरह के आपको डीवीआर्स मिल जाएंगे। Same as it is Dahua भी कुछ इसी तरह से करती है। दोस्तों अगर दोनों ब्रांड के ओवरव्यू के बारे में बात करूं तो जो hikvision ब्रांड है वो एक चाइनीज ब्रांड है, मतलब चाइना ओरिजिन है, बट ऑब्वियस है state of own manufacturing and supplier of the video surveillance equipment. Same as it is अगर मैं dahua की बात करूं तो यही सिमिलरिटी हमको यहां पर देखने के लिए मिलती है। ये भी चाइना ओरिजिनेटेड ब्रांड है। और अगर यहां पर बात करें इन दोनों ब्रांड्स के बारे में तो hikvision है that is the largest manufacturer of the video surveillance equipment. Same as it is Dahua is the second largest. मतलब कि आज हमने दो दोनों ब्रांड्स ली है, वो दोनों ब्रांड फर्स्ट और सेकेंड रिप्रेजेंट करती है अपने आप को in the term of revenues. Okay दोस्तों ये दोनों ब्रांड्स hikvision और dahua, अगर मैं hikvision की बात करूं तो 2010 में इसका आईपीओ आया था, ये आया था शेंजेन स्टॉक एक्सचेंज के अंदर। और अगर मैं dahua की बात करूं तो ये आ गई थी 2008 के अंदर। सो, दोनों बहुत ही बड़ी लिस्टेड कंपनीज है, ऐसा नहीं है कि कोई भी नॉर्मल कंपनी है, दोनों वर्ल्ड की बहुत ही पॉपुलर कंपनीज है। दोस्तों जो hikvision का जो हेडक्वार्टर है that is the Hangzhou Zhejiang China के अंदर है। और आप dahua के अंदर भी यही सिमिलरिटी देखेंगे कि इसका जो हेडक्वार्टर है that is also Hangzhou Zhejiang China के अंदर है। दोनों की जो बिल्डिंग्स है कुछ आपको इस तरह से दिखाई देती है, काफी पॉपुलर बिल्डिंग्स हैं, काफी बड़ी बिल्डिंग्स है, काफी वेल इक्विप्ड बिल्डिंग्स हैं। बट ऑब्वियसली अगर किसी ब्रांड के बारे में बात हो रही है दोस्तों तो यहां पर बात होगी उनके फाउंडर्स के बारे में। hikvision के जो फाउंडर है that is the Gong Hongjia और dahua के जो है वो फू लिकेन। ये दोनों डायरेक्टर्स हैं, दोनों फाउंडर्स हैं इस दोनों ब्रांड्स के। दोस्तों अगर नंबर ऑफ एम्प्लॉइज के बारे में यहां पर बात करें तो Hikvision no doubt number one company है, तो इसके पास में सबसे ज्यादा एम्प्लॉइज हैं 42,685। 2021 का डेटा है हमारे पास में, उसके अकॉर्डिंग है। अगर मैं dahua के बारे में बात करूं तो 22,000 एम्प्लॉइज हैं, वो भी 2021 तक। सेम एज it is अगर मैं इनके स्टेट्स के बारे में बात करूं थोड़ा सा तो hikvision जो है उसका फाउंडिंग ईयर that is 2001, Dahua का भी 2001।
रैंक मैंने जैसे बताया Hikvision number one, Dahua number two. Number of यहाँ पर प्रोडक्ट्स के बारे में बात करूं जो ऑफर करती है, मोस्ट ऑफली दोनों के प्रोडक्ट सिमिलर है। यहाँ पर आपके पास में hikvision के अंदर नेटवर्क कैमराज हैं, एनालॉग कैमराज हैं, थर्मल है, नेटवर्क वीडियो रिकॉर्डर है, डिजिटल वीडियो रिकॉर्डर है, वो सब मिलता है। उसके साथ साथ में ये जो बैंक, बैंकिंग एंड फाइनेंस में काम करती हैं, पार्किंग से रिलेटेड सॉल्यूशन, होटल से रिलेटेड सॉल्यूशन, रिटेल सॉल्यूशंस, काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। मोबाइल ट्रांसपोर्ट हो गया, इंडस्ट्रियल हो गया, ट्रैफिक मैनेजमेंट, पूरे के पूरे जो सिटी सर्विलेंस होता है वो यहाँ पर इन लोगों के पास भी जो प्रोडक्ट रेंज है वो अवेलेबल है। अगर मैं dahua के बारे में बात करूँ तो भी सेम एज इट इज आपको network, PTZ, explosion proof, H D C V I, alarms, traffic transmission, interactive white boards, जिसका मैं अभी यूज कर रहा हूँ that is the Dahua का इंटरएक्टिव डिस्प्ले, वो इंटरएक्टिव डिस्प्लेस बनाते हैं, सॉफ्टवेयर है, dahua मेमोरी है। और इसके बाद में अगर मैं की टेक्नोलॉजीज की बात करूं यहाँ पर तो H D C V I, AcuPick, Win, WizMind, full colour cube, काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। ओवरऑल अगर सर्विलेंस इंडस्ट्री की बात करें तो सर्विलेंस इंडस्ट्री में जितने भी प्रोडक्ट हमें चाहिए होते हैं वो ये दोनों ब्रांड्स काफ़ी अच्छे से बनाती है। दोस्तों अब यहाँ पर बात करते हैं मार्केटिंग के बारे में कि दोनों ब्रांड जो है वो पॉपुलर किस तरह से हैं, आज इंडिया के मार्केट के अंदर वो क्या कर रही है। तो यहाँ पर अगर मैं hikvision की बात करूं तो मैंने जहां तक hikvision की मार्केटिंग देखी है, उनकी जो टीम का है जो एग्रेशन लेवल देखा है मार्केटिंग को लेकर या फिर कोई एजुकेशन को लेकर, तो मुझे एवरेज देखने के लिए मिला है। बहुत ज़्यादा यहाँ पर ये लोग फोकस नहीं करते बी टू बी सेगमेंट के अंदर। लेकिन अगर इसकी जगह पर मैं dahua के बारे में बात करूं तो ये काफ़ी एग्रेसिव मार्केटिंग करते हैं। ये एजुकेशन के अंदर काफ़ी अच्छे से, जैसे इनके सोशल मीडिया पेज है आप देखेंगे, जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, वहाँ पर एक्टिव रहते हैं। इवन वहाँ पर काफ़ी सारे लाइव ऐसे शोज करवाते हैं। प्राइस तो देते ही देते हैं, लेकिन उसके साथ में आपको एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। जैसा कि अभी आप लोग ऑलरेडी देख रहे हैं कि उनका कॉन्टेस्ट भी चल रहा है, जहां पर वन मिलियन का कैश प्राइस रखा गया है, थाईलैंड की ट्रिप है। तो ये बहुत ही एग्रेसिव होकर काम कर रहे हैं, यहाँ पर एजुकेशन के लिए काम कर रहे हैं, जितने भी डीलर्स हैं उन लोगों को एजुकेट करने का काम कर रहे हैं। प्राइसिंग के बारे में अगर बात करें इन दोनों ब्रांड्स के बारे में तो hikvision है वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव होगा dahua से, और dahua जो है वो hikvision से थोड़ा सा सस्ता है। तो दोनों की जो अगर प्राइस अगर हम लोग लें तो यहाँ पर hikvision थोड़ा सा आपको महंगा पड़ेगा और dahua है वो आपको थोड़ा सा सस्ता पड़ेगा। दोस्तों अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं अबाउट the इन दोनों ब्रांड के फीचर्स के बारे में। तो जो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रहा है वो कहीं ना कहीं hikvision की तरफ रहा है, क्योंकि इसके जो हमें फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं वो एक्सीलेंट है। एज वेल एज dahua के अंदर भी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन उसको मैं एवरेज की काउंटिंग में दूंगा। मुझे थोड़ा सा hikvision यहाँ पर बेटर लगा और dahua जो है वो मुझे यहाँ पर एवरेज लगा। दोस्तों अगर यहाँ पर परफॉर्मेंस के बारे में बात की जाए, दोनों जो प्रोडक्ट्स हमारे पास में आते हैं उसके परफॉर्मेंस में, तो वहां पर भी hikvision का मुझे थोड़ा बेटर लगता है dahua से। अगर यहाँ पर इसी चीज के बारे में, but obviously technologies related with the features and the उसकी जो क्वालिटी है, तो hikvision का जो परफॉर्मेंस है यहाँ पर एक्सीलेंट है, काफी अच्छा है। और जो अगर मैं dahua के बारे में बात करूँ तो वो एवरेज है। दोस्तों अगर यहाँ पर कस्टमर सपोर्ट के बारे में बात करें दोनों ब्रांड्स के बारे में, आ, तो चाहे कैसी भी परफॉर्मेंस हो, कैसे भी रिजल्ट्स आप देते हो, लेकिन अगर आप कस्टमर सपोर्ट अच्छा नहीं देंगे तो वहां पर आप नहीं चुने जाएंगे। ऑलरेडी मैं अगर hikvision के बारे में बात करूं तो मैंने काफ़ी सारे वीडियो बनाए, काफ़ी सारे इश्यूज हुए थे बीच में, तो कहीं ना कहीं हमें जो hikvision का जो कस्टमर सपोर्ट है वो एवरेज लगा और dahua का यहाँ पर हमें काफ़ी एक्सीलेंट लगा। अगर यहाँ पर वारंटी के बारे में बात की जाए तो दोनों यहाँ पर hikvision के अंदर एवरेज हमें यहाँ पर वारंटी सपोर्ट जो है वो देखने के लिए मिलता है और dahua के अंदर हमें एक्सीलेंट देखने के लिए मिलता है। दोनों ब्रांड की जो रेपुटेशन है वो मार्केट में काफी बढ़िया है। दोनों को यहाँ पर एक्सीलेंट का अवार्ड दिया जाएगा क्योंकि दोनों ने अपनी रेपुटेशन काफी अच्छी बना के रखी है। अगर मैं यहाँ पर बैन के बारे में बात करूँ, ये दोनों जो ब्रांड है वो कहीं ना कहीं बहुत सारी कंट्रोवर्सीज में रही है about the national security issues को, तो यहाँ पर ये जो कंट्रीज है वो बैन है। जैसे कि इंडिया के अंदर कोई भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट हो गया तो यहाँ पर आप dahua और hikvision दोनों को नहीं ले सकते। तो यहाँ पर India, Europe, UK, South Korea, Australia और यूक्रेन में hikvision बैन है। सेम एज इट इज अगर dahua के बारे में बात करूं तो यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, यूक्रेन और इंडिया के अंदर ये ब्रांड बैन है। ये जो ब्रांड बैन है वो ओनली गवर्नमेंट प्रोजेक्ट को लेकर ही बैन है, बाकी रेगुलर आज हम लोग आप लोग तो वैसे यूज कर ही रहे हैं। इंडिया के अंदर अगर हेड ऑफिस के बारे में बात की जाए तो hikvision का जो हेड ऑफिस है वो गुड़गांव मुंबई के अंदर है और dahua का जो हेड ऑफिस है that is the Gurgaon Haryana में। सो दोस्तों अगर दोनों ब्रांड के ओवरऑल समअप की बात करूं यहां पर कि hikvision और dahua के बारे में, तो यहाँ पर इन दोनों चीज़ों के अंदर जो हमने जो पैरामीटर्स लिए हैं, जैसे कि प्रोडक्ट क्या ऑफर कर रहे हैं, marketing, pricing, features, performance, technology, customer support, warranty and reputation में यहाँ पर hikvision के बारे में बात करें तो excellent two three four and then five, five जगह पर यहाँ पर एक्सीलेंट है। और यहाँ पर अगर dahua के बारे में बात करें तो one two three four five and six, तो dahua को यहाँ पर मिलते हैं सिक्स और hikvision को यहाँ पर हम लोग दे रहे हैं फाइव। तो ओवरऑल दोनों ब्रांड इक्विवेलेंट ही है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक पॉइंट से dahua आगे और hikvision हल्का सा पीछे है। ये मेरा अपना ओपिनियन है, आप लोगों का ओपिनियन क्या है इन दोनों ब्रांड्स को लेकर, आप कौन सी ब्रांड यूज करते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ इसी तरह की टेक्निकल इंफॉर्मेशन के साथ में, तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।